बच्चों, अब हम पत्रकारिता के दूसरे भाग पे आते हैं कि पत्रकारिता के कितने प्रकार होते हैं। पत्रकारिता के बहुत सारे प्रकार हैं। इनमें जैसे है खोज परक पत्रकारिता, वॉचडॉग पत्रकारिता, एडवोकेसी पत्रकारिता, विशेषीकृत पत्रकारिता, वैकल्पिक पत्रकारिता और पीत पत्रकारिता। अब मैं इनको आपको एक एक करके डिस्कस करती हूँ। सबसे पहले है खोज परक पत्रकारिता। गहराई से खोजबीन करके ऐसे तथ्यों और सूचनाओं को सामने लाने की कोशिश की जाती है इस तरह की पत्रकारिता में, जिन्हें दबाने या छुपाने का प्रयास किया जा रहा हो। आमतौर पर खोजी पत्रकारिता सार्वजनिक महत्व के मामलों में भ्रष्टाचार, अनियमितता और गड़बड़ियों को सामने लाने की कोशिश करती है, जैसे स्टिंग ऑपरेशन, आपने नाम सुना होगा। अमेरिका का वाटरगेट कांड खोजी पत्रकारिता का नायाब उदाहरण है, जिसमें राष्ट्रपति निक्सन को स्थापना को इस्तीफा देना पड़ा था। भारत में भी कई केंद्रीय मंत्रियों और मुख्यमंत्रियों को खोजी पत्रकारिता के कारण अपने पदों से इस्तीफा देना पड़ा। दूसरा है वॉचडॉग पत्रकारिता। वॉचडॉग पत्रकारिता सरकार के कामकाज पर नजर रखती है और उसकी गड़बड़ियों का पर्दाफाश करती है। तीसरा है एडवोकेसी पत्रकारिता। किसी खास विचारधारा, मत या घटना पर जनमत बनाने के लिए अभियान चलाने वाली पत्रकारिता को पक्षधर पत्रकारिता या एडवोकेसी पत्रकारिता कहा जाता है। अभी हाल ही में निर्भया कांड के दोषियों को सजा दिलाने के लिए जी टीवी ने न्याय के लिए अभियान चलाया था। सबसे एसएमएस करने की अपील की थी, ज़्यादा से ज़्यादा जनमत संग्रह किया था उनको फांसी देने से पहले उनके गुनाहगारों को। चौथा है विशेषीकृत पत्रकारिता। पत्रकार से अपेक्षा की जाती है कि वह घटनाओं की तह तक जाकर उसका अर्थ स्पष्ट करे और आम पाठक को बताए कि उस समाचार का क्या महत्व है। इसके लिए विशेषता की आवश्यकता होती है। अब एक पत्रकार सभी क्षेत्रों को कवर नहीं कर सकता। इसके सात प्रमुख क्षेत्र हैं, जैसे संसदीय पत्रकारिता, न्यायालय पत्रकारिता, आर्थिक पत्रकारिता, खेल पत्रकारिता, विज्ञान और विकास पत्रकारिता, अपराध पत्रकारिता, फैशन और फिल्म पत्रकारिता। फिर आता है वैकल्पिक पत्रकारिता। जब मीडिया स्थापित व्यवस्था के विकल्प के रूप में अपनी सोच को व्यक्त करता है, इन्हें प्रायः पूंजीपतियों, सरकारों तथा विज्ञापनों का समर्थन नहीं प्राप्त होता। वैसे ऐसा होता नहीं है बच्चों। टीवी, समाचार पत्र, रेडियो सभी को सरकार के अनुसार ही ये चलते हैं।
मतलब उनकी राय से बिल्कुल अलग नहीं चलते हैं। वैसे सभी पत्र तथा पत्रकार स्थापित व्यवस्था और मालिका, मालिकों के अनुकूल ही चलते हैं। फिर है पीत पत्रकारिता, जिसे पेज थ्री पत्रकारिता भी कहते हैं। इसका नाम पेज थ्री पत्रकारिता क्यों पड़ा? अखबारों में तीसरे पृष्ठ पर यह समाचार छपते थे, अब ऐसा नहीं है। इसके अंतर्गत सनसनी, चकाचौंध या ग्लैमर फैलाने वाली पत्रकारिता आती है। ब्लिट्ज अखबार को इस कोटि का माना जाता है। आपने तीन बजे के टाइम पर टीवी पर देखा होगा फ़ैशन और सेलिब्रिटीज़ के बारे में, उनकी निजी ज़िंदगी के बारे में जो कुछ कहा जाता है, वो इस तरह की पत्रकारिता होती है, पीत पत्रकारिता। अब प्रश्न है कि पत्रकार कितने प्रकार के होते हैं? पूर्णकालिक पत्रकार पूर्णकालिक पत्रकार फुल टाइम किसी समाचार संगठन में काम करने वाले नियमित वेतन भोगी कर्मचारी पूर्णकालिक पत्रकार कहे जाते हैं। यानी ये परमानेंट एम्प्लॉय होते हैं किसी भी समाचार संगठन के। फिर आता है अंशकालिक पत्रकार। ये होते हैं निश्चित मानदेय पर एक निश्चित समयावधि के लिए काम करने वाले, यानी ये परमानेंट एम्प्लॉय नहीं होते। फिर आते हैं फ्रीलांसर पत्रकार, जिनका संबंध विशेष समाचार पत्र से तो नहीं होता, बल्कि वे भुगतान के आधार पर अलग अलग समाचार पत्रों के लिए लिखते हैं। फ्रीलांसर हर क्षेत्र में होते हैं, जैसे आर्किटेक्ट, जैसे इंजीनियर्स, ये सब फ्रीलांसिंग करते हैं, यानी अपना काम घर से देखते हैं, जहाँ से इनको पैसा मिलता है उनके लिए काम करते हैं। समाचारों को संकलित करने वाले को किस नाम से पुकारा जाता है बच्चों? उन्हें कहते हैं संवाददाता या रिपोर्टर। समाचार किसे कहते हैं? समाचार किसी भी ऐसी घटना, विचार या समस्या की रिपोर्ट होता है जिसमें अधिक से अधिक लोगों की रुचि हो और जिसका अधिकाधिक लोगों पर प्रभाव पड़ रहा हो। आजकल जैसे कोरोना की जो रिपोर्ट है वो समाचार है। हम बीमार होते हैं, अस्पताल जाते हैं, वो समाचार नहीं है, लेकिन अस्पताल में डॉक्टर के द्वारा कोई गड़बड़ी हो गई, उसको हम, वो एक समाचार बन जाएगा। तो एक आम घटना और एक विशेष घटना में अंतर होता है। समाचार बहुत लोगों के ऊपर अपना प्रभाव डालता है और लोगों की रुचि उस पर होती है। किन्हीं दो राष्ट्रीय समाचार पत्रों के नाम, ये एग्जाम में प्रश्न आता है इस तरह का। वैसे तो बहुत सारे राष्ट्रीय पत्र हैं, लेकिन आप नव भारत टाइम्स और हिंदुस्तान जो हिंदी में छपते हैं इनका नाम लिख सकते हैं। अब आइए समाचार लेखन के छह ककार, ककार का मतलब कौ से शुरू होने वाले। सबसे पहला था क्या हुआ, कब हुआ, कहाँ हुआ, कौन, कैसे, क्यों। इन शब्दों से जिनका उत्तर निकलता है ये समाचार लेखन के छह ककार माने जाते हैं। अब प्रश्न है डेडलाइन किसे कहते हैं? समाचार के लिए नया या न्यू का होना बहुत आवश्यक है। न्यू से ही न्यूज़ बनता है। प्रायः हर समाचार पत्र के लिए पिछले 24 घंटों में घटी घटना ही समाचार बनती है। 24 घंटों से अधिक होते ही वह समाचार पुराना हो जाता है। इस प्रकार हम 24 घंटों की अवधि को समाचार की डेडलाइन कह सकते हैं। ये प्रश्न परीक्षा की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण है। समाचार लेखन की उल्टा पिरामिड शैली किसे कहते हैं? पिरामिड नीचे बड़ा, फिर ऊपर की ओर छोटा होता चला जाता है, लेकिन समाचार उल्टा पिरामिड शैली में जैसे महत्वपूर्ण समाचार उल्टा पिरामिड में सबसे पहले उसको इंट्रो भी कहते हैं, उससे कम महत्वपूर्ण बीच में जिसे बॉडी बोलते हैं, सबसे कम महत्वपूर्ण अंत में जिसे समापन कहा जाता है। अब आइए गृह कार्य पर, जो भी बातें मैंने यहाँ पर डिस्कस की हैं उन्हीं में से प्रश्न लिए गए हैं और इन्हें आप अपनी उत्तर पुस्तिका में लिखेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद।